हेलो फ्रेंड्स एक बार फेस्ट है आप लोगा स्वागत है आपके अपने येटुब चैनल दा मैथमाजिशन शो में उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में हम लोग a b c d e f जो कि एक क्लोस figger है इसका perimeter find करेंगे त्रेंड्स a b f यह एक एक провetion ट्रांगल है और इसमें a f का length है 4 cm तो a b और b f उसका भी length हो जाएगा 4 cm क्योंकि equilateral triangle के सारे side का length equal होता है उसके बाद b c g यह एक rectangle है और b एफ का लेंथ 4 cm है इसका मतलब इस रेक्टेंगल का लेंथ 4 cm हो जाएगा और इसका एरिया दिया गया है रेक्टेंगल का एरिया ओफ रेक्टेंगल B C G F equal given at 12 cm square ठीक है उसके बाद C D E F ये एक रॉंबस है और E F का लेंथ है 5 cm इसका मतलब है कि रॉंबस के साड़े साइट का लेंथ एक्वल होता है इसलिए C D D E और C F का भी लेंथ हो जाएगा 5 cm अब हम लोगों को A B C D E F जो की figure है उसका perimeter find करना है तो चले शुरू करते हैं friends इस figure में B C G F में अगर हम लोग B C का लेंथ पता कर लेंगे तो फिर हम लोग आसानी से पूरे figure का perimeter पता कर लेंगे तो B C का length पता करने के लिए हम लोग length into breadth होता है area of rectangle हम लोग जानते है area of rectangle होता है length into breadth ठीक है तो यहाँ पे यह B F जो की length है यह given है तो यह है 4 cm into breadth equal और area given है 12 cm square 12 cm square b equals 12 cm square by 4 cm ठीक है equal 3 cm तो बिसी का length हो गया 3 cm कि पेरी मीटर of the figure a, b, c, d, e, f equals तो गये किसी भी figure के perimeter को पता करने के लिए हम लोग बाहर के boundary का length पता करते हैं ना कि अंदर के अगर हम लोग a, b, b, c, c, d, d, e, e, f और f, a के लंबाई को जोड़ देंगे तो इस figure का perimeter हम लोगों को मिल जाएगा तो a, b, plus, b, c, plus, c, d, plus, d, e, plus, e, f, plus, f, a equal तो इन सभी को add कर देते हैं तो इस figure का perimeter हो जाएगा 26 cm अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देंगे और चानल को सब्सक्राइब करके बेल आगए अगन दबादें ताके आपको इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे थैंक्स फॉर वाचिंग